अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं फिर आप सबके पास आई हूँ शिकंजी का मसाला लेकर, जो झटपट और बहुत ईज़िली बन जाता है और जो हमारे घर में सामान अवेलेबल है उसी उन्हीं सब चीज़ों को यूज़ करके हम ये शिकंजी का मसाला तैयार करेंगे। जैसा कि आजकल हमारे मुल्क में कोविड नाइन्टीन बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका है, तो ये चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत आयुर्वेदिक तरीके से बहुत मुफीद हैं। हमारे नज़ला, खांसी, डाइजेशन, इन सब चीज़ों को सही करती है और इसी इन्हीं सब चीज़ों से मिलकर बनेगा हमारा शिकंजी का ये मसाला। तो देखिए हम लोगों ने क्या क्या लिया है। भुना हुआ ज़ीरा लिया है, ये भुना हुआ ज़ीरा है, ये ऐसी प्लेन ज़ीरा है, और ये क्या है, काली मिर्च है, ये काला नमक है और ये वाइट सॉल्ट है। अब मैं बताने जा रही हूँ इन सब की क्वांटिटी क्या क्या है। जैसा कि मैं हमेशा मेजरिंग स्पून्स यूज़ करती हूँ, तो ये मेरे पास मेजरिंग स्पून है जिसका मैंने कप लिया है। ये क्या है, हाफ कप है और ये इसका वन फोर्थ कप है। देखिए मेरे कैमरे में ईज़िली दिख पा रहा है ये कप क्या है। और जिनके पास मेजरिंग स्पून ना हो वो किसी कटोरे की मदद से ईज़िली क्वांटिटी को मेजर करके बना सकते हैं। मैंने वन फोर्थ कप भुना ज़ीरा लिया है, वन फोर्थ कप सादा ज़ीरा लिया है और मैंने इस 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 कप से मेजर करके मैंने ये और इससे मेजर करके मैंने ये हाफ कप काला नमक लिया है। और ये जो मेरा वन फोर्थ कप से, ये जो मेरा कप था वन फोर्थ कप से मैंने थोड़ा सा कम मैंने काली मिर्च ली है। और ये वाइट सॉल्ट जो है ये देख लीजिए मैंने कितनी क्वांटिटी ली है। ये आप बाद में भी मिक्सर ग्राइंडर में पीसने के बाद भी अपने हस्बे ज़ायके नमक रख सकते हैं। और एक चीज़ मैं इसमें अभी ऐड करूँगी वो है पिसी हुई चीनी, जो मैं बाद में शरबत, क्योंकि मेरे पास पिसी हुई चीनी ऑलरेडी रखी है तो मैं उसको बाद में शरबत बनाते वक्त ऐड करके दिखाऊंगी। आजकल चल रहा है कोविड नाइन्टीन, तो ये सारी जो चीज़ें इसमें जो यूज़ हो रही हैं बहुत फ़ायदेमंद है। जैसे कि काली मिर्च के अगर मैं फ़ायदे बताऊं तो ये हमारी कफिंग को सही करता है, डाइजेशन को सही करता है, वेट लॉस में हेल्प करता है। अगर हम ज़ीरे पर आएँ तो ज़ीरा तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। आजकल ज़्यादातर लोगों को डायबिटीज़ पेशेंट हो चुके हैं, तो ये डायबिटीज़ में इंसुलिन लेवल को कम करता है, फैट रिडक्शन करेगा और हमारा ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल सही करेगा। तो ये सब बहुत ही फ़ायदेमंद और मुफीद चीज़ें हैं जो हम इस शिकंजी के मसाले में यूज़ करने जा रहे हैं। तो देखिए आइए चलते हैं किस तरह से हम इसको ग्राइंड करेंगे, मिक्सर में मिक्स मिक्स करेंगे और बिल्कुल बारीक इसको पीस लेंगे, जिससे हम जब पानी में इसको मिक्स करें तो ये बिल्कुल ये बिल्कुल ही पानी में मिक्स होकर बहुत अच्छा सा कलरफुल शरबत बने।
नाज़रीन, हमारा ये पाउडर शिकंजी का पिस्किट बिल्कुल तैयार है। जो मैंने इंग्रेडिएंट्स लिए थे उसी से मैं जार में रख के पीस के लिए आई हूँ। और ये मेरे पास पिसी हुई शुगर है। देखिए Ramzan के लिए ऐसा है, Ramzan में हम लोग के पास टाइम कम होता है, क्योंकि Ramzan में हम बिला वजह इन चीज़ों में अपना टाइम वेस्ट करें, इबादत में अपना सारा टाइम दें। इसलिए जो चीज़ें पहले से पीस के रखने वाली हैं, और जैसे शरबत के लिए प्रिपरेशन, वो सब चीज़ें करके रख लें, धनिया की पत्तियों को फ्रोस्ट करके रख लें पहले से, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मसाले होते हैं उन सबको पीस के रख लीजिए। और ये सब चीज़ें मैं लोगों का व्लॉग देखती हूँ और मुझे वहाँ से ये सब चीज़ों के आइडिया मिलते हैं, बेहतरीन बेहतरीन व्लॉग डालती हैं, तो वहाँ से ये सब मैंने आइडिया लिया। अब देखिए, चलिए आते हैं हम अपने शरबत की तरफ। ये मेरा ग्लास है जिसमें मैंने हाफ नींबू को कट कर लिया है। सबसे पहले मैं इसमें नींबू को स्क्यूज़ करूँगी। ये देखिए, पूरा जूस मैंने बेहतरीन तरीके से निकाल दिया है। इसमें मैं बर्फ़ के क्यूब्स डालूंगी। जैसे कि नाज़रीन, मैंने इसमें बर्फ़ के क्यूब्स डाल दिए हैं। अब मैं इसमें फुल ये डाल रही हूँ पिसी हुई शुगर, हाफ टी स्पून दिस, ये मेरा वाटर। और देखिए ये मेरा ठंडा ठंडा शरबत शिकंजी का तैयार है बिल्कुल। और पीने में क्या लजीज है, बहुत टेस्टी है। प्लीज़ आप लोग इसको अपने घर में ट्राई करें, बनाएं और Ramzan में इसको ज़रूर बनाएं, क्योंकि ये हेल्थ के लिए बहुत मुफीद है, क्योंकि इसमें ऐसी चीज़ें यूज़ हैं जो हमारी जो हमारे इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करती है। काली मिर्च हो गई, जो जैसा कि कोविड नाइन्टीन चल रहा है, इस लो, लोगों को किस चीज़ हो जाता है तो क्या चीज़ें होती हैं, कफिंग होने लगती है, स्नीजिंग होने लगती है, तो इन सब चीज़ों के लिए ये बहुत मुफीद है। तो शुक्रिया नाजरीन मेरी वीडियो को देखने के लिए, और प्लीज़ ये घर में ट्राई करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये कैसा लगा आपको ये।